Hello friends, welcome to my YouTube channel Sadhana science club. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DSSSB previous year question paper. इसके पिछले वीडियोज में हमने इसी ईयर के यानी 27 सितंबर 2021 के क्वेश्चन जो है 20 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। आज हम उसी के आगे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे जो हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस करे थे वो सब क्या थे, फिजिक्स के क्वेश्चन थे। आगे देखते हैं यहाँ पे 21st question से, क्योंकि ये सब हम जो है डिस्कस कर चुके हैं। अब देखो यहाँ पे हमारा 21st question क्या है, which of the following gases makes 75% of biogas. Biogas का 75% कौन सा गैस बनाता है? तो यहाँ पे क्या क्या है, first option ammonia, B urea, C butane, D methane. तो अब यहाँ पे देखो सबसे पहले जो बायोगैस होता है, इसी को हम क्या बोल सकते हैं, गोबर गैस। क्या बोलते हैं, गोबर गैस। जो बायोगैस होता है इसी को हम गोबर गैस भी बोलते हैं। और इसका जो मेजर कंपोनेंट होता है वो होता है मीथेन। क्या होता है, मीथेन। तो यहाँ पे देखो जो बायोगैस होता है वो उसके कंपोनेंट कई सारे होते हैं, लेकिन मेजर होता है मीथेन। तो मीथेन के साथ में और क्या क्या होता है, एक तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा मीथेन, फिर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, और यहाँ पे नाइट्रोजन, फिर यहाँ पे हाइड्रोजन। तो जो CH4 होता है उसका जो परसेंटेज होता है वो 50 to 80% होता है। तो 50 to 80 के बीच में कौन लाई कर रहा है, 75, यानी जो मीथेन है वो 75% बायोगैस का बनाता है। तो 50 से 80 के बीच में कोई भी ऑप्शन देंगे आप वहाँ पे क्या मार्क करेंगे, मीथेन। अब देखो जो CO2 होता है वो क्या होता है, 15 से 50%, 15 to 50%। जो N2 होता है यानी नाइट्रोजन होता है वो 0 to 10% होता है, और जो हाइड्रोजन होता है वो 0 to 1% होता है। तो ये मेजर चार गैसेस होती हैं जो कि बायोगैस या फिर गोबर गैस में प्रेजेंट होती हैं, और इसका जो मेजर कंपोनेंट है वो क्या बनाता है, मीथेन, यानी 75% यहाँ पे क्या है, मीथेन। तो इस क्वेश्चन में हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, मीथेन। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following statement is incorrect about biofuel. तो याद रखना मैंने आपको बोला है जब भी इनकरेक्ट, करेक्ट, फॉल्स, ट्रू जो भी पूछे उसको मार्क करके रखिए कि पूछा क्या है। कभी कभी हम ऑप्शन पढ़ते हुए, क्वेश्चन पढ़ते हुए ये भूल ही जाते हैं कि हमसे इनकरेक्ट पूछा है या फिर करेक्ट, और अगर हमको ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन दिखाई देता है तो हम करेक्ट पे जो है टिक कर देते हैं और भूल जाते हैं कि क्वेश्चन में इनकरेक्ट था। तो इस वजह से इसको मार्क करना जरूरी है। तो याद रखना क्वेश्चन में क्या पूछा है, इनकरेक्ट अबाउट बायोफ्यूल। हमको जो है बायोफ्यूल के बारे में बताना है, वो भी इनकरेक्ट ऑप्शन। तो चलिए ऑप्शन यहाँ पे पढ़ लेते हैं क्या क्या है।
It is an important fuel produced from left over food product like vegetables, oils and animal fats. और बी ऑप्शन क्या है, it can be made when large amount of crops high in sugar और starch content are grown and then fermented with yeast to produce ethyl alcohol और इथेनॉल। तो यहाँ पे आपको बताना है बायोफ्यूल के बारे में। तो बायोफ्यूल के बारे में यहाँ पे जो दो ऑप्शन दिए हैं ये बिल्कुल सही हैं, लेकिन हमसे क्या पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है, यानी हमारा ऑप्शन तो हो जाएगा neither one nor two. Incorrect पूछा था, इसमें से दोनों ही करेक्ट है, इसमें से कोई भी ऑप्शन मतलब जो है हमारा वो नाइदर वन नॉर टू हो जाएगा। तो क्या है, it is an important fuel, तो बिल्कुल सही, बायोफ्यूल इंपॉर्टेंट फ्यूल है, produced from left over food product like vegetable oils and animal fat. तो ये बिल्कुल सही है, ये वेजिटेबल ऑयल्स और ये जो है एनिमल फैट से बनाया जाता है। और it can be made when large amount of crops high in sugar और स्टार्च कंटेंट are grown, ये भी सही है। Then fermented with yeast to produce ethyl alcohol और इथेनॉल। तो ये जो है यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन क्या है हमारे करेक्ट हैं, लेकिन हमसे इनकरेक्ट पूछा था तो हम क्या मार्क करेंगे, नाइदर वन नॉर टू। और अगर यहीं पे आप गलती करते हैं और इसको इनकरेक्ट को इग्नोर करते हैं तो आप यहाँ पे क्या मार्क करेंगे, बोथ वन एंड टू, लेकिन ये जो है रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि हमसे इनकरेक्ट पूछा है, तो ये दोनों ऑप्शन सही हैं, यानी नाइदर वन नॉर टू। तो इस तरह से मतलब क्वेश्चन तो ईजी होगा पर आपको जो है वो लैंग्वेज में कंफ्यूज कर सकता है। तो इस वजह से प्रीवियस ईयर सॉल्व करना जरूरी होता है। और हमको ये भी पता चलता है कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जब देखो बहुत लोग बोलते हैं एनसीईआरटी पढ़ो, एनसीईआरटी पढ़ो, लेकिन जब एनसीईआरटी आप पढ़ते होंगे आप मतलब सोचते होंगे क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, तो वो हमको पता चलता है प्रीवियस ईयर से। तो अब यहाँ पे देखो क्या है, which of the following is true, क्या बताना है हमको, ट्रू। तो याद रखना इन वर्ड को जरूर मार्क करना, ट्रू बताना है। Rate of diffusion of liquid is higher than that of solid. जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होता है वो मतलब लिक्विड का ज़्यादा होता है सॉलिड की अपेक्षा। तो हमने आपको कल की वीडियो में भी बताया था सॉलिड और लिक्विड से रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट था इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस का। तो देखो जैसे मान लो ये सॉलिड है तो सॉलिड में क्या होगा, जो उसके एटम होंगे वो बहुत ही पास पास होंगे। क्या होंगे, वो बहुत ही पास पास होंगे, यानी इनमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या होगा, ज़्यादा होगा। और लिक्विड में क्या होगा, थोड़ा दूर दूर होगा, थोड़ा दूर दूर होगा। गैसेस में बहुत ज़्यादा दूर दूर होता है, इस वजह से गैस जो होते हैं वो ज़्यादा जल्दी डिफ्यूज होते हैं। लेकिन जो अब यहाँ पे हमको गैस में पूछा नहीं है तो लिक्विड और सॉलिड में पूछा है, तो यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज़्यादा हैं सॉलिड में, इस वजह से वो उतना ईजिली डिफ्यूज नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे जो है जो ऑप्शन दिया है rate of diffusion of liquid is higher than that of solid, तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि जो लिक्विड होता है यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या होते हैं, कम होते हैं।
अब सेकंड क्या है, gases are highly compressible as compare to solid and liquid. जो गैस होता है उनको कंप्रेस किया जाता है, मतलब कंप्रेस किया जा सकता है as compare to solid and liquid, तो ये भी बिल्कुल सही है। जो जैसे देखो जो गैस होता है, जैसे लिक्विड पेट्रोलियम गैस या फिर सीएनजी होता है, कंप्रेस्ड पेट्रोलियम गैस, तो इन सबको कैसे बनाया जाता है, कंप्रेस करके। या फिर आप जो है सिलेंडर में जो गैसेस भरी जाती हैं वो भी जो है कंप्रेस करके उसमें भरी जाती हैं। तो यहाँ पे क्या है, gases are highly compressible as compare to solid and liquid, तो ये ऑप्शन भी हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ पे which of the following is true, the rate of diffusion of liquid is higher than that of solid, ये भी सही है। Gases are highly compressible as compare to solid and liquid, ये भी सही है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, both 1 and 2, both 1 and 2, ये दोनों ही ऑप्शन सही है। और आप देखेंगे अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं सब 9th 10th से ही पूछे गए हैं। यहाँ तक कि ये जो अभी मतलब अगर आप बोलेंगे मतलब हर क्वेश्चन में थोड़ा सा और लगता है, ये क्वेश्चन इस क्लास का, इस चैप्टर का, अगर बोलेंगे मैं बता भी सकती हूँ ताकि आपको आइडिया लगता जाए किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन हैं, किस लेवल के क्वेश्चन हैं, सब बता सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा यहाँ पे बोथ 1 एंड 2 इसका आंसर। आगे देखिए क्या है, in 1961 for a universally accepted atomic mass unit, क्या पूछा है, 1961 में यूनिवर्सली यानी जो पूरे वर्ल्ड लेवल पे जिसको एक्सेप्ट किया गया ऐसा एटॉमिक मास यूनिट क्या था। Isotope was chosen as the standard reference for measuring atomic mass. Atomic mass को चूज करने के लिए, मेजर करने के लिए, सॉरी एटॉमिक मास को मेजर करने के लिए क्या स्टैंडर्ड रेफरेंस लिया गया था, कौन सा आइसोटोप था जिसको माना गया था, ये जो है आपको यहाँ पे बताना है। तो याद रखना ये डायरेक्ट एनसीईआरटी की सारी ही लाइंस हैं। क्या है, कार्बन 12, जो कार्बन 12 है उसी को हम रेफरेंस के रूप में यूज करते हैं जब भी हमको एटॉमिक मास जो है मेजर करना होता है। तो ये सब जो है यहाँ पे देखो कोई भी ऐसा मतलब न्यूमेरिकल तो है नहीं, तो सीधे सीधे से क्वेश्चन है तो सीधे सीधे से आंसर है। जहाँ भी एक्सप्लेन करने लायक कुछ होगा तो मैं उसको जरूर एक्सप्लेन करूंगी। तो इसको जो है ये डाटाबेस क्वेश्चन है, डायरेक्ट याद रखना। जो कार्बन 12 है उसको हम स्टैंडर्ड रेफरेंस के रूप में यूज करते हैं जब भी हमको एटॉमिक मास को क्या करना होता है, <coughs> मेजर करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the commonly used unit of power horse power is equal to. जो देखो जो पावर होता है उसका यूनिट क्या होता है, वाट होता है। क्या होता है, वाट होता है। हमको ये बताना है मतलब जो हॉर्स पावर होता है वो किसके इक्वल होता है, जो हॉर्स पावर होता है वो किसके इक्वल होता है। तो ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है। आप देखेंगे वर्क एनर्जी एंड पावर वाले क्वेश्चन मतलब चैप्टर में क्लास 9th या फिर 10th में होगा, तो वहाँ पे आप देखेंगे 9th में ही है, वो हो जाएगा 746 वॉट। वहाँ पे आपको बताया हुआ है कि 1 horse power equal to 746 watt. अब देखो इसको मान लो ये हमको पता होगा तो क्या होगा, जैसे यहाँ पर तो डायरेक्टली पूछ लिया 1 horse power equal to 746 watt, लेकिन कभी कभी क्या होता है आपको जब न्यूमेरिकल देंगे पावर से रिलेटेड तो जो आपका ऑप्शन होगा उसको जो है वाट में रख देंगे, लेकिन क्वेश्चन में वो हार्स पावर में कोई भी वैल्यू दे सकते हैं। तो आपको पता होगा कि जैसे मान लो ऑप्शन में हमको वाट दिया है और क्वेश्चन में हार्स पावर में दिया है, तो हमको 746 से मल्टीप्लाई करके सबसे पहले उस हार्स पावर को वाट में चेंज करना होगा। इस वजह से ये वैल्यूज हमको पता होनी चाहिए। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन हो गया कि इसने डायरेक्ट वैल्यू पूछ ली, इसको मतलब यूज नहीं किया जो है क्वेश्चन में, लेकिन यूज कर भी सकता है। तो इस वजह से इसको हमेशा याद रखना, 1 horse power equal to 746 यानी 746 वाट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, 26, the number of atoms constituting a molecule, number of atom <coughs> the number of atoms constituting a molecule is known as its। जो देखो यहाँ पे क्या है, number of atom constituting a molecule, कोई भी मॉलिक्यूल, मान लो यहाँ पे हम ऑप्शन ले लेते हैं CH4 या फिर H2SO4 या फिर यहाँ पे मान लो क्या ले लेते हैं O3, कोई भी ऑप्शन आप यहाँ पे ले सकते हैं, मतलब कोई भी मॉलिक्यूल ले सकते हैं। तो क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ एटम कंस्टिट्यूटिंग, इस मॉलिक्यूल में जितने भी एटम है यानी number of atom constituting molecule क्या कहलाता है, एटॉमिसिटी। क्या होता है, एटॉमिसिटी। जब आप जो है चैप्टर पढ़ेंगे 9th class में केमिस्ट्री में, तो वहां पे आपको मतलब इन सबके जो है atomicity, atomic mass, atomic weight, atomic number, ये सबके बारे में दिया हुआ है। तो ये जो डेफिनेशन है number of atom constituting a molecule, वो होता है एटॉमिसिटी। अब देखो आपसे जो है पूछ सकते हैं कि बताइए जो है CH4 की एटॉमिसिटी कितनी है, CH4 की एटॉमिसिटी कितनी है। तो क्या है, a molecule constituting number of atom, यानी एक मॉलिक्यूल में कितने नंबर ऑफ एटम है वो हमारा क्या होता है, उस मॉलिक्यूल की एटॉमिसिटी होती है। अब यहाँ पे मान लो जैसे अगर आपसे पूछे कि CH4 में यानी मीथेन में कार्बन की एटॉमिसिटी कितनी है, मतलब वो ऐसे भी पूछ सकता है कि CH4 में कार्बन की एटॉमिसिटी कितनी है, यानी कार्बन के कितने एटम है वो ये आपसे जानना चाहता है। तो यहाँ पे कार्बन के एक एटम है, यानी CH4 में कार्बन की एटॉमिसिटी कितनी है, 1 है। हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी कितनी है, 4 है। लेकिन अगर आपसे पूछे CH4 की एटॉमिसिटी कितनी है, वहां पे कार्बन या हाइड्रोजन नहीं बताया, उसने क्या पूछा, CH4 की एटॉमिसिटी कितनी है, तो आप क्या बताएंगे, टोटल 5, चार मॉलिक्यूल सॉरी चार एटम किसके हैं, हाइड्रोजन के, एक एटम किसके हैं, कार्बन के, तो 4 1 5, यानी टोटल CH4 की एटॉमिसिटी 5 है, लेकिन CH4 में कार्बन की एटॉमिसिटी 1 है, हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी 4 है। इसी तरह से H2SO4 में अगर H2SO4 की एटॉमिसिटी देखोगे तो 4 जो है ऑक्सीजन के एटम हो गए, एक जो है सल्फर के, एक दो जो है यहाँ पे हाइड्रोजन के, तो 4 1 5 2 7, 7 जो है यहाँ पे H2SO4 की एटॉमिसिटी हो गई, लेकिन यहाँ पे सल्फर की एटॉमिसिटी 1 हो गई, ऑक्सीजन की एटॉमिसिटी 4 हो गई, हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी 2 हो गई। ठीक उसी तरह से और यहाँ पे ओजोन की एटॉमिसिटी कितनी होती है, 3 होती है। अमोनिया की एटॉमिसिटी कितनी होती है, NH3 यानी 4 होती है। अमोनिया में हाइड्रोजन की एटॉमिसिटी कितनी होती है, 3 होती है। अब आपसे कभी भी एटॉमिसिटी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप जो है सॉल्व कर पाएंगे। तो the number of atoms constituting a molecule is known as atomicity. Next question देखिए यहाँ पे क्या है, फॉर जनरेटिंग, आवाज की बहुत डिस्टर्बिंग है तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना, मैं जितना हो सकेगा थोड़ा तेज बोलने की कोशिश करूंगी ताकि अदर आवाज़ें यहाँ पे दब जाएं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा 27। तो क्वेश्चन है हमारा for generating wind energy the wind speed should be higher than, मतलब जो देखो जो वाइंड एनर्जी है उसको जनरेट करने के लिए वाइंड की स्पीड जो होती है वो एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो सबसे पहले वाइंड को जनरेट करने के लिए, सॉरी वाइंड एनर्जी को जनरेट करने के लिए क्या होता है, वाइंड मिल होता है। क्या होता है, वाइंड मिल होता है, और जिसमें जो है बड़े बड़े क्या लगे होते हैं, टरबाइंस लगे होते हैं। क्या क्या लगे होते हैं, टरबाइन लगे होते हैं। और इन टरबाइन को घुमाने के लिए, इन टरबाइन को घुमाने के लिए ही वाइंड की स्पीड जो है वो चाहिए होती है। तो हमसे ये पूछा है कि for generating wind energy the wind speed should be higher than, जो वाइंड की स्पीड है वो कितनी होनी चाहिए कि ये टरबाइन जो है वो घूम सके। क्या है, to maintain the required speed of turbine, in turbine को घुमाने के लिए कितने स्पीड की रिक्वायरमेंट होती है। तो याद रखना वाइंड एनर्जी जनरेट करने के लिए जो रिक्वायर्ड स्पीड होती है वाइंड की वो होती है 15 kilometre per hour. 15 kilometre per hour से भी ज़्यादा क्या होता है, higher than 15 kilometre per hour से ज़्यादा। तो ये जो है, ये जितने भी क्वेश्चन अभी तक हमने डिस्कस किए हैं, कल की वीडियो के 20 क्वेश्चन, आज के वीडियो के जो भी मतलब 7 क्वेश्चन अभी, ये सभी क्वेश्चन आपको सारे के सारे NCERT में मिल जाएंगे, वो भी 9, 10th की NCERT में। तो आप जो है 9, 10th की NCERT को एकदम बढ़िया से पढ़िए, आपके सारे क्वेश्चन बनेंगे। ये जो है आपको सोर्स ऑफ एनर्जी वाला जो चैप्टर है वहाँ पे पढ़ेंगे तो वहाँ पे मतलब वाइंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, इन सब के बारे में दिया है, तो वहाँ पे ईजिली आपको ये क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा।
तो जो भी देखो क्या करना होता है, जो भी डाटा बेस्ड क्वेश्चन है, जैसे मान लो कोई वैल्यू है, जैसे अभी हमने ऊपर देखा था 1 horse power equal to 746 watt हो गया, या फिर यहाँ पे टरबाइन को घुमाने के लिए 50 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है वाइंड एनर्जी जनरेट करने के लिए। तो क्या करना होता है, मतलब इन सभी डाटा वाले क्वेश्चन को ना एक जगह पे नोट करते जाइए। जैसे मान लो प्रीवियस ईयर में भी बहुत सारे डाटा आपको मिलेंगे, उन सबको क्या करिए, जब भी आप इस लेक्चर को देख रहे हैं आप एक पेन पेपर लीजिए और वहाँ पर मतलब लिख लीजिए PYQs, उसके बाद जो है 0.1 0.2 इस तरह से जो भी मिलते जाए ना उसको नोट करते जाइए। तो इससे जो है आपका धीरे धीरे कंपाइल होके बहुत सारा डेटा कलेक्ट हो जाएगा और सारा डाटा होगा NCERT का। तो ये जो है आपको कई सारे TGT exam के लिए क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। और DSSSB के अलावा मैंने KVS, NVS इन सबको भी डिस्कस किया है, तो उसके भी प्रीवियस ईयर करना। ये मत सोचना कि हमको DSSSB देना है तो हम केवल इसी का करेंगे, नहीं, आप NVS का भी करिए, KVS का भी करिए, आपको कॉन्सेप्ट पता चलेंगे। क्योंकि चाहे वो NVS हो, चाहे KVS हो, चाहे DSSSB हो, ये सारे एग्जाम जो है NCERT based ही होते हैं। हाँ, ये अलग बात है, जैसे KVS का जो हुआ था एग्जाम वो थोड़ा 11th 12th base चला गया था, मतलब वहाँ पे लिखा भी था कि अप टू ग्रेजुएशन लेवल, तो वहाँ के क्वेश्चन मतलब काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे, कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे। लेकिन आप देखेंगे DSSSB में तो अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए काफ़ी ईजी क्वेश्चन हैं। लेकिन इस बार syllabus में जो है काफ़ी चेंज हुआ है, तो हम कुछ भी नहीं कह सकते कि क्या ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, वो मतलब कुछ भी हो सकता है, लेवल अप, मीडियम या फिर अपर, कुछ भी हो सकता है मतलब। तो इस वजह से जो भी पढ़ो मतलब सॉलिड पढ़ो, अच्छे से पढ़ो। लेकिन अभी तक जो भी प्रीवियस ईयर में है वो सब क्वेश्चन आपके सामने है कि किस तरह के क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। ज़्यादातर मैक्सिमम क्वेश्चन आपको डाटाबेस ही यहाँ पे दिखेंगे। अब देखो फिर से क्वेश्चन है, क्या है हमारा, it was found that the law of octaves, जो ऑक्टेव्स थे ये एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक लॉ दिया था। तो यहाँ पे मतलब इसको हम बोलते हैं law of octaves. It was found that the law of octaves was applicable only up to, मतलब इनका जो लॉ ऑफ ऑक्टेव्स था ये कितने तक वैलिड होता है, कितने तक वैलिड होता है। तो यहाँ पे जो लॉ ऑफ ऑक्टेव्स है, यानी इसी को हम न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स भी कह सकते हैं, तो ये अप्लीकेबल होता है केवल कैल्शियम तक, केवल कैल्शियम तक। तो यहाँ पे इस लॉ में ये बताया गया, जैसे मान लो देखो ये जो क्वेश्चन है ये उठाया गया है पीरियोडिक टेबल से। तो सबसे पहले जब मतलब एटम धीरे धीरे मतलब खोजना स्टार्ट हुआ था, उसकी डिस्कवरी स्टार्ट हुई थी, तो अलग अलग साइंटिस्ट ने एटम को क्या किया, उसको मतलब अरेंज करने की कोशिश की, अरेंज करने की कोशिश की। जैसे लॉ ऑफ ऑक्टेव्स तो हम पढ़ते ही हैं, मतलब न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। इसके अलावा बहुत सारे पीरियोडिक टेबल में क्या हुए हैं, चेंजेज हुए हैं। तो उसमें से एक लॉ क्या है, लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। तो इन्होंने क्या बताया था, मतलब जो एटम के बारे में इन्होंने ये बोला, जब भी आप एलिमेंट जब भी आप एलिमेंट को उनके इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के ऑर्डर में क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। जब भी आप क्या करेंगे, जैसे मान लो कोई एलिमेंट है, उसके किस में अरेंज करना है हमको, एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो यहाँ पे क्या इन्होंने बताया, जब आप किसी एलिमेंट को उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो जो आठवां एलिमेंट होगा वो क्या होगा, वो फर्स्ट एलिमेंट से सेम प्रॉपर्टी शो करेगा, फर्स्ट एलिमेंट से सेम प्रॉपर्टी शो करेगा। तो इनका ये जो लॉ है वो केवल कैल्शियम तक ही वैलिड था, उसके बाद से ऐसा नहीं हो रहा था, उसके बाद से ऐसा नहीं हो रहा था। तो इसको याद रखना, इनका लॉ जो है वो कैल्शियम तक ही क्या था, वैलिड था। कैल्शियम क्या होता है, कैल्शियम का एटॉमिक नंबर 20, यानी इनका जो लॉ था वो एटॉमिक नंबर 20 तक ही वैलिड हो पाया था, यानी कैल्शियम तक ही वैलिड हो पाया था। उसके बाद इनका लॉ, जैसे इन्होंने क्या बोला, जो फर्स्ट एलिमेंट है, एक बार मैं इसको आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ, थोड़ा ध्यान से देखना। जैसे देखो, जब आप पीरियोडिक टेबल देखेंगे तो वहाँ पे क्या है, जैसे देखो ह ली न क र श फर, तो ये है हमारा एल्कली मेटल। और जब हम एल्कली अर्थ मेटल लिखते हैं तो क्या होता है, बेटा मांगे कार शर बाप रगड़े। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे देखो, अब ये मत सोचना बी को इसके आगे क्यों नहीं लिखा, इसी तरह से अरेंज ही किया गया। तो यहाँ पे देखो 1 2 3 4 5 6 7। अब जो आठवां एलिमेंट है, आठवां एलिमेंट क्या आया, ये बी यानी बोरान। जो बोरान है वो आठवां एलिमेंट है, तो आठवां एलिमेंट जो है वो पहले एलिमेंट से क्या करेगा, सिमिलरिटी को शो करेगा। हाइड्रोजन की बात उस समय तक नहीं हुई थी, वो मतलब उसको दो जगह पे प्लेस भी किया गया था, तो अभी उसको कंसीडर मत करना। तो जो इनका लॉ था उस अकॉर्डिंग यहाँ पे हम देख रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखो बोरान, मैग्नीशियम, कैल्शियम, तो ये जो कैल्शियम है बस यहीं तक इनकी प्रॉपर्टी मैच हो पाई थी, उसके बाद जो है मैच नहीं हो पाई थी। तो क्या है, it was found that law of octaves was applicable only up to calcium. तो याद रखना। हाँ ठीक है, आप सोचोगे मतलब ठीक है आप बता दो कैल्शियम होता है आगे बढ़ जाओ, लेकिन नहीं, आपको पता होना चाहिए कि मतलब ये कहाँ से क्वेश्चन कैसे बन रहा है, तो वो आपको समझ में आया होगा। अब देखो नेक्स्ट क्या है, which of the following is known as law of definite proportion as stated by Proust. जो प्राउस्ट ने लॉ दिया था definite proportion, law of definite proportion, उसमें क्या कहा गया था। अब देखो यहाँ पे इसके नाम से ही स्पष्ट है, डेफिनिट प्रोपोर्शन, डेफिनिट प्रोपोर्शन, तो इस मतलब जैसे इसका नाम है उसी तरह से इसकी स्टेटमेंट भी है। तो चलो यहाँ पे फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, इन अ केमिकल सबस्टांस, किसी केमिकल सबस्टांस में the element are always present in definite proportion by density. अब यहाँ पे देखो सब कुछ सही लिखा है, लेकिन लास्ट में जो लिख दिया डेंसिटी, बोल रहा है कि किसी भी केमिकल सबस्टांस में जो एलिमेंट होते हैं वो हमेशा उसके डेंसिटी के डेफिनेट प्रोपोर्शन में प्रेजेंट होते हैं। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। यहाँ पे ये डेफिनेट प्रोपोर्शन में नहीं प्रेजेंट होते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं डेफिनेट मास में। तो क्या हो गया, नेक्स्ट ऑप्शन क्या है, in a chemical substance the element are always present in definite proportion by mass. तो याद रखना यहाँ पे क्या है, बाई मास है, डेंसिटी नहीं होता है। तो ठीक उसी तरह से in a chemical substance the element are always present in definite proportion by volume, तो ये भी जो है गलत है, यहाँ पे वॉल्यूम नहीं होता है। तो याद रखना वॉल्यूम, डेंसिटी ये सब गलत है। In a chemical substance the element, अच्छा चलो ये मतलब थोड़ा रह गया, कोई नहीं, पर आप जो है याद रखना डेफिनेट प्रोपोर्शन का जो लॉ प्राउस्ट के द्वारा दिया गया था उसमें ये बोला गया कि जो भी केमिकल सबस्टांस होते हैं उनके जो एलिमेंट होते हैं वो हमेशा डेफिनेट प्रोपोर्शन में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन किसके, मास के, ना कि वॉल्यूम ना कि डेंसिटी, किसके, मास के। तो याद रखना यहाँ पे मास होगा तभी सही होगा, अदरवाइज रॉन्ग हो जाएगा। और ये सब स्टेटमेंट ईजिली आपको एनसीईआरटी में मिल जाएंगे। मैंने आपको केवीएस वाले क्रैश कोर्स में कराया भी हुआ है, तो वहां से भी देख सकते हैं या फिर आप खुद भी एनसीईआरटी को रीड कर सकते हैं। अब देखो क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से डाटाबेस क्या है, the melting point of ice is. तो ये जो है आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए, मेल्टिंग पॉइंट जो होता है आइस का वो कितना होता है, यहाँ पे 273 केल्विन, 273 केल्विन। और अगर इसी को डिग्री सेल्सियस में लिखोगे तो क्या लिखोगे, देखो डिग्री सेल्सियस में हम इसी को क्या लिखेंगे, 0 डिग्री सेल्सियस। लेकिन जब हम 0 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करते हैं तो हम क्या करते हैं, 273 को ऐड करते हैं। तो जब हम बात करते हैं मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस की, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमको ऑप्शन जो दिया है वो किस में दिया है, केल्विन में। तो वो तो हमको पता है melting point of ice is 0 degree Celsius, लेकिन केल्विन में दिया है तो डिग्री सेल्सियस को केल्विन में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, 273 को प्लस कर देते हैं। तो जब आप 0 डिग्री सेल्सियस को 273 में प्लस करेंगे 2, तो क्या आएगा, 273 ही आएगा। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, 273। अब आप सोचेंगे ये 15K का क्या मतलब है, ऐसे हम कैसे जान सकते हैं। तो देखो आप जो है 237, 473, 373 ये सब इस ऑप्शन से बहुत ज़्यादा दूर दूर के ऑप्शन हैं, तो यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है। आप जो है 273 के आसपास में जो भी क्वेश्चन है उसको मार्क कर सकते हैं। यही तो हमको प्रीवियस ईयर से सीखना है। तो यहाँ पे आपको क्या सीख मिलती है कि 273 ऐड करते हैं। अब यहाँ पे देखो बाकी के ऑप्शन, आप सोचेंगे ये 15 हमको नहीं समझ आ रहा, कंफ्यूज कर रहा, तो लेकिन बाकी के ऑप्शन तो इससे बहुत दूर दूर के हैं, तो हमारे पास ऑप्शन ही क्या बचा लगाने को, तो वो है हमारा 273.15 केल्विन। तो इसको जो है आप याद रखेंगे।
अब जैसे देखो ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे हम ये कह सकते हैं, जैसे सबको पता होता है melting point of ice is 0 degree Celsius, लेकिन आपको यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए कि डिग्री सेल्सियस को कन्वर्ट करने के लिए केल्विन में 273 को प्लस करते हैं, तभी आप जो है इसको केल्विन में निकाल पाएंगे। अब देखो क्या है, the plasma state of matter consist of. जो प्लाज्मा स्टेट होता है, जैसे देखो नॉर्मली तो जो मैटर ऑफ स्टेट होता है उसमें हम क्या क्या जानते हैं, solid liquid and gas, solid liquid and gas. लेकिन उसके अलावा भी एक होता है प्लाज्मा स्टेट, एक होता है BSE यानी बोस आइंस्टीन स्टेट। तो यहाँ पे देखो हमको ये पूछा जा रहा है कि जो प्लाज्मा स्टेट होता है उसमें क्या क्या होता है, वो किसका बना होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है, extremely charged particle of gases under very low temperature. Second क्या है, B extremely stable and uncharged neutral of several gases. और सी क्या है, extremely stable particle of liquid gas and charge particle of a noble gas under extremely low temperature, extremely energetic and excited form of ionized gas. तो यहाँ पे याद रखना जो प्लाज्मा स्टेट होता है वो एक्सट्रीमली एनर्जेटिक होता है, यानी बहुत ज़्यादा उसमें क्या होता है, एनर्जी होता है, and excited form of ionized gas यहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे ये very low temperature, extremely low temperature और यहाँ पे न्यूट्रल गैस, ये सब जो है कुछ भी नहीं है। आप देखो जो स्टेट ऑफ मैटर है क्लास 9th NCERT में केमिस्ट्री वाला पोर्शन स्टेट ऑफ मैटर, तो आप पूरा चैप्टर जब पढ़ेंगे तो कहीं पे भी इसके बारे में नहीं दिया है। लास्ट में क्या बनाया है, एक ग्राफ बनाया है, ग्राफ नहीं सॉरी, एक मतलब इस तरह से एक डब्बा बनाया है। तो उस डब्बे में लिखा है ये दोनों स्टेट के बारे में, यानी प्लाज्मा और BSE। तो इन दोनों के बारे में अलग से उस मतलब आप देखेंगे ना, मतलब पॉइंट टू रिमेंबर की तरह देता है, तो ठीक उसी तरह से रेड कलर में वो जो है इसके बारे में लिखा हुआ है। तो इसी वजह से NCERT का चाहे वो कोई मतलब छोटा सा पार्ट डिब्बा बना के दिया हो या कोई टेबल दिया हो या कोई चार्ट दिया हो, कुछ भी दिया हो, वो हर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पे प्लाज्मा स्टेट नहीं, आप देखेंगे स्टेट ऑफ मैटर में सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल से सब कुछ दिया है, लेकिन प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन इक्वेशन के बारे में वहाँ पे थोड़ा सा दिया है रेड वाले डिब्बे में, तो उसको भी पढ़ लेना, वहाँ पे आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, extremely energetic and excited form of ionized gas, यानी ऑप्शन नंबर डी। अब देखो solid carbon dioxide is known as dry ice. जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है उसको हम ड्राई आइस के नाम से भी जानते हैं, क्यों? यहाँ पे आपको रीजन बताना है कि जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है उसको हम ड्राई ऑक्साइड के नाम से क्यों जानते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है, it is stored under extreme low pressure to solidify it. यहाँ पे बोला जा रहा है कि इसको हम क्या करते हैं, एक्सट्रीमली लो प्रेशर के अंदर में क्या करते हैं, सॉलिडिफाई करके स्टोर करते हैं। तो क्या है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस के नाम से क्यों जानते हैं, ये आपसे जो है यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो क्या बोला जा रहा है कि एक्सट्रीमली लो प्रेशर पे इसको सॉलिडिफाई करते हैं, इस वजह से इसको ड्राई आइस बोलते हैं। तो ये जो है रॉन्ग है, ये नहीं होगा। सेकेंड क्या है, it gets converted directly to gaseous state on decrease of pressure. It gets converted directly to gaseous state on decrease of pressure to 1 atm without coming into liquid stage. तो ये जो है इसका बिल्कुल करेक्ट रीजन है कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो है इसको ईजिली क्या किया जाता है, कन्वर्ट किया जा सकता है गैसियस स्टेट में बिना लिक्विड स्टेट में चेंज किए हुए, वो भी कितने पे, 1 atm pressure पे। तो याद रखना, हम जो है जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है उसको हम 1 atm pressure पे बिना लिक्विड स्टेट में चेंज किए ही गैसेस स्टेट में चेंज कर सकते हैं, इस वजह से इसको हम ड्राई आइस के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ओनली टू, ओनली टू। यहाँ पे वन जो फर्स्ट ऑप्शन है वो इसके हिसाब से क्या है, रॉन्ग है, ये इसका कोई भी रीजन नहीं है। अब देखो, which of the following types of coal has highest calorific value, highest calorific value. तो यहाँ पे देखो आपको क्या क्या दिया है, पीट, एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, सब बिटुमिनस। क्या दिया है, पीट, एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, सब बिटुमिनस। तो यहाँ पे याद रखना जो कोल होता है, क्या होता है, जो कोल होता है उसके जो टाइप्स होते हैं अलग अलग, तो वहाँ पे जैसे एंथ्रासाइट हो गया, बिटुमिनस हो गया, लिग्नाइट हो गया, तो इनमें क्या होता है, इनमें आपसे क्या पूछा है, हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू। तो देखो यहाँ पे अगर आपको मान लो परसेंटेज नहीं भी पता है, परसेंटेज पता हो तो और भी अच्छी बात है। तो एक बार मैं आपको परसेंटेज पहले बताती हूँ। जो एंथ्रासाइट होता है उसका परसेंटेज होता है 87 to 96, और जो बिटुमिनस होता है उसका कितना होता है, 45 to 86% होता है, और जो लिग्नाइट होता है, लिग्नाइट जो है 25 to 30% होता है, या इसको 35 बोल सकते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या है, आपसे पूछा है हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू। अगर मान लो ये परसेंटेज आपको याद नहीं होते हैं, मान लो ये परसेंटेज आपको याद नहीं होते हैं, आप इसको छोड़ दो, आपको बस इतना याद रखना ना कि कौन सा कोल टाइप सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू रखता है। तो देखो ए आता है, ए के बाद बी आता है, बी के बाद एल आएगा कहीं ना। सबसे पहले क्या आता है, जब आप अल्फ़ाबेट पढ़ते हैं सबसे पहले ए आता है, फिर बी आता है, फिर मतलब एल बाद में आता है। तो उसी तरह से याद रखना, सबसे पहले हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू ए की, ए फॉर एंथ्रासाइट, फिर बी फॉर बी फॉर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Bituminous, L for lignite. तो याद रखना ए फॉर एंथ्रासाइट का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू होता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट। तो याद रखना ए बी के बाद जो भी टर्म है वो आता है। तो क्या हो जाएगा? A for anthracite, B for bituminous, L for lignite. तो क्या हो जाएगा? सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू किसकी हो जाएगी? एंथ्रासाइट की। अब देखो 34 क्वेश्चन क्या है, which of the following is emitted when hydrogen is burned. When hydrogen is burned, जब हाइड्रोजन को बर्न करते हैं तो क्या निकलता है? तो देखो बर्न किसके, जब भी कोई चीज़ बर्न होती है तो वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न होती है। यानी मान लो अगर हमको हाइड्रोजन को बर्न भी करना है तो हम ये जो है इसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करेंगे तो क्या हो जाएगा? H2 और O2 मिलाकर क्या बनता है? H2O। यहाँ पे 2 लगाएंगे इसको बैलेंस करने के लिए, तो क्या हो गया? 2H2 plus O2 equal to 2H2O। यानी देखो बर्न करने के लिए, किसी भी चीज़ को बर्न होने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। अगर कहीं पे मान लो ऑक्सीजन नहीं है तो कोई भी चीज़ बर्न नहीं हो सकती। तो इस वजह से हाइड्रोजन को बर्न करना था, हमने हाइड्रोजन को बर्न कर दिया, यानी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इसको रख दिया। तो अब यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन रिएक्ट करके सबको पता है क्या बनाता है? पानी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, which of the following is emitted when hydrogen is burn, यहाँ पे क्या इमिट होगा? Water vapour. क्या इमिट होगा? Water vapour. और अगर बोलते हैं कार्बन को बर्न किया जाता है तो क्या बनेगा? तो CO या फिर CO2 बनेगा। तो इस तरह से जो है आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 35, यहाँ पे क्या है, which of the following has a tendency to maintain their shape when subjected to outside force. कौन है जिसके अंदर ऐसी टेंडेंसी होती है अपने शेप को मेंटेन करने की? अब जैसे मान लो हमने एक गिलास पानी लिया, क्या लिया हमने जो है एक गिलास, हमने एक गिलास पानी लिया, हमने एक बोल पानी लिया, हमने एक बाल्टी पानी लिया, तो क्या हुआ, हमने ग्लास से बॉल में डाला, बॉल शेप का हो गया, बॉल से बाल्टी में डाला, बाल्टी शेप का हो गया। यानी ये तो अपनी शेप को चेंज कर रहा है। तो यहाँ पे लिक्विड तो होगा नहीं, गैसेस भी ठीक उसी तरह से होते हैं, जिसमें भर दो उसी शेप का हो जाएगा। एरोसॉल से अभी मतलब है नहीं, मतलब ये भी जो है अपने शेप को मेंटेन नहीं कर पाएगा। जो होता है वो है सॉलिड। अब सॉलिड में बात करें, जैसे आप जो है आपके हाथ में एक पेन होगा, पेन को आप चाहे टेबल पे रख दो, चाहे मतलब उसको किसी बोल में रख दो, ग्लास में रख दो, बाल्टी में रख दो, कहीं भी रख दो, लेकिन पेन तो पेन ही है, मतलब वो पेन का शेप चेंज नहीं हुआ, पेन का शेप चेंज नहीं हुआ। ठीक उसी तरह से आप जो जिस भी मोबाइल में अपना लेक्चर देख रहे हैं, उस मोबाइल को चाहे आप अपने सिर पे रख लीजिए, चाहे आप जो है बिस्तर पे रख दीजिए, चाहे टेबल पे रख दीजिए, कहीं भी रख दीजिए, लेकिन मोबाइल अपना शेप चेंज नहीं कर रहा। तो क्या है, सॉलिड है। तो क्या है, which of the following have tendency to maintain their shape, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर हमारा सॉलिड। क्या हो जाएगा, सॉलिड, जो कि अपने शेप को मेंटेन रखता है, उसको कहीं भी रख दो।
चाहे उस पर कैसा भी फोर्स लगा दो वो क्या हो जाएगा, सॉलिड, जो कि अपने शेप को क्या रखेगा, मेंटेन रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a postulate of Dalton atomic theory. हमको बताना है डाल्टन एटॉमिक थियरी का कौन सा पोस्टुलेट नहीं है। फिर से देखना यहाँ पे क्या है, not a postulate. अब मान लो आपने गलती से इसको पढ़ लिया जल्दी जल्दी में, which of the following is a postulate of Dalton atomic theory. अब आपको लगेगा अच्छा बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है, डाल्टन एटॉमिक थियरी का क्वेश्चन है, ये तो हमको पता है। अब मान लो आपने पढ़ा all matter is made up of very thin particle called atom. अब आपको लगा डाल्टन ये तो मैंने बहुत बढ़िया से पढ़ा है और ये मुझको पता भी है और ये ऑप्शन 100% सही भी है। और यहाँ पे देखो ऑप्शन, अच्छा मतलब उस तरह का ऑप्शन नहीं है, ये जो है सिंगल ऑप्शन है। मान लो आपको इस तरह से क्वेश्चन दिया है और ABCD करके और ऑप्शन बना दिया कि मतलब 1 2 इस तरह से जो भी है वो सब छोड़ो, आपने इसको गलती से क्या पढ़ लिया, डाल्टन एटॉमिक थियरी के बारे में बताना है, और आपने क्या किया, ये नोट को ध्यान नहीं दिया और आपने इस पे टिक मारा और आगे बढ़ गए, तो वहीं पे आपका ऑप्शन मतलब आपका ये जो ऑप्शन है वो रॉन्ग हो गया, आपका क्वेश्चन पूरी तरह से निगेटिव में चला गया। देखो आपको मतलब ये डाल्टन एटॉमिक थियरी जो कि बहुत अच्छे से आती थी, लेकिन एक गलती की वजह से कि आपने नॉट नहीं देखा और आपने गलती से करेक्ट टिक कर दिया, लेकिन आपसे वो इनकरेक्ट पूछना चाह रहा है कि कौन सा नहीं है। तो ऐसे ऐसे मतलब देखो क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, 9th class में ही है डाल्टन एटॉमिक थियरी, आपको आता भी है बहुत अच्छे से, फिर भी गलत कर सकते हैं। किस वजह से? आप थोड़ा सा मिस्टेक करके कि मतलब आपने जो है फोकस नहीं किया कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया था। तो ये फायदा होता है प्रीवियस ईयर को सॉल्व करने का, हमको पता चलता है कि हमको किस चीज़ों पे ध्यान देना है। तो याद रखना यहाँ पे नॉट पूछा है, तो इस वजह से। और देखो कभी भी जल्दबाजी ना करो, जितने ऑप्शन दिए हैं सारे पढ़ो, सारे ऑप्शन को पढ़ो, ताकि जैसे देखो आपने यहाँ पे गलती से नॉट नहीं भी पढ़ा और आपने सारे ऑप्शन पढ़े तो आपको पता चलेगा ये भी सही है। Atom of a given element are identical in mass and chemical properties, ये भी जो है डाल्टन एटॉमिक थियरी की ही लाइन है, ये भी सही है। अब आपको लगेगा मैंने तो पढ़ा डाल्टन एटॉमिक थियरी के बारे में बताना है, लेकिन दोनों ही सही है। फिर आप देखोगे क्वेश्चन में तब आपको पता चलेगा अच्छा नॉट पूछा है। तो इस तरह से जो है मतलब क्वेश्चन को पढ़ना होता है। अब देखो क्वेश्चन का आंसर तो कोई भी बता देगा, लेकिन मैं आपको इन सब वर्ड पे फोकस करना इसलिए बता रही हूँ क्योंकि थोड़ी थोड़ी सी मिस्टेक से क्या होता है हमारा नेगेटिव में चला जाता है और हम सिलेक्शन से रह जाते हैं। तो इस वजह से ये not, incorrect, correct, इन सब चीज़ों पे ध्यान देना। अब देखो atoms combine in the ratio of small real number to form compound, तो ये जो है डाल्टन एटॉमिक थियरी की लाइन नहीं है, तो यहाँ पे not a postulate पूछा है, तो यही हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और क्या पूछा है, relative number and kinds of atom are constant in a given compound, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, which of the following is not a postulate, तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या जाएगा, answer option number C, atom combines in the ratio of small real number to form compound, ये जो है गलत है।
अब देखो यहाँ पे ये तो हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following country is known as the country of the winds. जो मतलब ऐसी कौन सी कंट्री है जिसको हम कंट्री ऑफ the winds के नाम से जानते हैं। तो ये भी देखो डायरेक्ट क्वेश्चन है, जो डेनमार्क होता है उसको कंट्री ऑफ वाइंड के नाम से जानते हैं। तो इसमें कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं जो आपको मतलब समझाना पड़े, तो इसको आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए। और ये भी आपको मिल जाएगा सोर्स ऑफ एनर्जी वाले चैप्टर में, वाइंड एनर्जी से रिलेटेड वाले में। अब देखो according to Thomson model of an atom, ये जो Dalton atomic model, Thomson model of atom, ये सब आपको मिल जाएंगे class 9th structure of atom chapter में। तो याद रखना, जो भी आप देखेंगे क्लास 9th में केमिस्ट्री के टोटल कितने, टोटल 4 चैप्टर हैं, तो उन चारों चैप्टर को अच्छे से कर जाइए, क्वेश्चन वहीं से घूम फिर के बार बार आता रहता है। और अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो मैंने जो है ऑलरेडी KVS crash course में कराया है, सारे ही कराए हैं, तो वहाँ से भी देख सकते हैं। लेकिन अभी तो दोबारा से रिकॉर्ड करने का टाइम नहीं है, पर एक बार मतलब 9th 10th का बहुत अच्छे से मैं एकदम ऐसा वीडियो बनाऊंगी ना, एक बार पढ़ोगे सब मस्त याद हो जाएगा। पर अभी टाइम नहीं है, अभी मत बोलना कि अभी करने को, पर करवा दूंगी बाद में। अभी तो बस DSSSB के न्यूली एडेड टॉपिक कराने हैं बस, क्योंकि टाइम का बहुत ही शॉर्टेज है। तो क्या पूछा है, according to Thomson model of an atom, जो थॉम्सन मॉडल था उसमें क्या कहा गया। देखो, an atom consist of a positively charged sphere and the electrons are embedded in it. जो थॉम्सन मॉडल है उन्होंने ही वो तरबूज खरबूज वाला मॉडल दिया था। तो यहाँ पे क्या है, थॉम्सन के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें करेक्ट है ये बतानी है। तो यहाँ पे ये बताया गया कि उन्होंने बोला कि जो एक एटम होता है वो कंसिस्ट करता है क्या, पॉजिटिव चार्ज स्फीयर, और उसमें क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन जो है वो उसमें एम्बेडेड होते हैं। जैसे आपने देखा होगा ये जो है क्या है, तरबूज है, कटा हुआ तरबूज है, तो उसमें उसके बीज इस तरह से पड़े रहते हैं ना। तो ठीक उन्होंने यही बोला, थॉम्सन मॉडल ने यही बोला, जैसे एक तरबूज है वो मान लो उसमें पॉजिटिव क्या हो गया, चार्ज हो गया, और उसमें जो वो उसके बीज हैं वो उसमें धंसे हुए इलेक्ट्रॉन हो गए, ये जो है उन्होंने बताया था। तो यहाँ पे ये ऑप्शन करेक्ट है कि मतलब एक एटम जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है और वहाँ पे इलेक्ट्रॉन उसमें धंसे होते हैं, ये बताया था थॉम्सन ने। तो थॉम्सन के अकॉर्डिंग ये ऑप्शन जो है सही है। The negative and positive charge are not always equal in magnitude, और यहीं पे ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। उन्होंने ये नहीं बताया था कि वो मैग्नीट्यूड में इक्वल नहीं होते। याद रखना, negative and positive charges are always equal in magnitude, so the atom as a whole is always electrically neutral, ये बताया था थॉम्सन ने। लेकिन यहाँ पे not not लगा के ये जो है इस ऑप्शन को रॉन्ग कर दिया, नॉट नहीं आएगा। उन्होंने ये बोला कि जो ये मतलब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है उसमें इलेक्ट्रॉन धंसे हैं, और ये भी बताया जो निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज हैं वो ऑलवेज इक्वल होते हैं, इस वजह से जो एटम होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। लेकिन यहाँ पे not not बोल दिया, यानी ये जो है थॉम्सन के अकॉर्डिंग क्या हो गया, ये हमारा रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे केवल वन यानी क्या हो, बोथ 1 and 2 only 2, अच्छा हाँ सी वाला क्या हो जाएगा, ओनली 1। यहाँ पे क्या है, ओनली 1, ये जो है हमारा ओनली 1 यहाँ पे सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर है। हाँ हालांकि मतलब ये बाद में चेंज हुए हैं, लेकिन यहाँ पे हमको देखो पूछा है थॉम्सन मॉडल के अकॉर्डिंग, तो थॉम्सन के अकॉर्डिंग थॉम्सन ने क्या बोला है उस हिसाब से हमको यहाँ पे आंसर करना होगा। हाँ ठीक है, ये चीज़ें सही नहीं है, मतलब बाद में जो भी बहुत सारे मॉडल आए तो उनके अकॉर्डिंग चीज़ें चेंज हुई हैं, लेकिन हमसे क्या पूछा अकॉर्डिंग टू थॉम्सन मॉडल, तो हमको जो है आंसर भी थॉम्सन मॉडल के अकॉर्डिंग ही देना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the atomic radius of hydrogen atom. अब यहाँ पे देखो क्या है, atomic radius of hydrogen atom यहाँ पे हमसे पूछा है। तो देखो एटॉमिक रेडियस, रेडियस क्या होता है, जैसे मान लो ये हमने क्या बनाया स्फीयर, तो यहाँ पे इसके सेंटर से ये हो गया हमारा रेडियस। ठीक उसी तरह से हाइड्रोजन में क्या होते हैं, हाइड्रोजन में दो एटम होते हैं, तो ये हाइड्रोजन के दो एटम हो गए, क्या हो गए ये, एक सेकेंड, ये हो गया हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन, तो ये हो गए हाइड्रोजन के दो एटम। तो ये जो हाइड्रोजन के दो एटम हैं इनके बीच का, यानी इनके बीच से लेके ये जो डिस्टेंस है इसी को हम क्या बोलते हैं, एटॉमिक रेडियस। यानी हम कह सकते हैं atomic radius is defined as 1/2 the distance between the nuclei of identical atom. जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, दोनों क्या हैं, आइडेंटिकल हैं, तो इनका जो न्यूक्लियाई है उसके बीच का डिस्टेंस जो है 1/2 the distance between the nuclei of identical atom, तो इसको हम क्या बोलते हैं, एटॉमिक रेडियस। तो अब यहाँ पे देखो जो इनके बीच का डिस्टेंस होता है, जो इनके बीच का जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है उनके बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है 74 पिकोमीटर, 74 पिकोमीटर। लेकिन हमको इसका 1/2 लेना है, क्या लेना, हाफ लेना है। तो 74 का जब आप हाफ करेंगे तो वो हो जाएगा 2 3 जा 6, 2 7 जा 4। अब यहाँ पे फटाफट आपका आंसर आया सर 37। अब मान लो ये तो आपको पता है 37 है और आपने फर्स्ट ऑप्शन देखा 37 और लगा के बढ़ गए आगे, या फिर मान लो आपकी नज़र गलती से ए पे ना पड़ के डी पे पड़ गई और आपने 37 nm किया और सब गड़बड़ हो गया। देखो यहाँ पे क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया यूनिट का सबसे ज़्यादा ध्यान देना होता है। यहाँ भी 37 है, यहाँ भी 37 है, लेकिन यहाँ पे नैनोमीटर है, यहाँ पे पिकोमीटर है, और जब इसका डिस्टेंस पिकोमीटर में है तो इसका रेडियस भी पिकोमीटर में आएगा। तो याद रखना जो हाइड्रोजन होता है उसके बीच का जो डिस्टेंस होता है, जो एटॉमिक रेडियस होता है वो होता है 37 picometre, 37 picometre. Structure of atom वाले चैप्टर में ये भी आपको मिल जाएगा। Mendeleev's periodic law states that, ये जो है क्लास 10th में जो पीरियोडिक टेबल दिया हुआ है वहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा। तो देखो ये जो है एक ही सेट हमारा चल रहा है। इसके पहले अभी हम जो है पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड क्या कर चुके हैं, 2-3 क्वेश्चन कर चुके हैं। जैसे कि हमने एक ऑक्टेव्स लॉ वाला, न्यूलैंड ऑक्टेव्स लॉ देखा था, और एक यहाँ पे एटॉमिसिटी वाला देखा था, और ये तीसरा ये हो गया। तो ये सब क्या है, मतलब एक एक चैप्टर से देख रहे हो 3-3 4-4 क्वेश्चन भी आते हैं। तो इस वजह से सभी चैप्टर को, वो भी चैप्टर तो ज़्यादा है नहीं, बहुत ही ईजिली आप जल्दी जल्दी कर सकते हैं। तो क्या है, मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ बताना है हमको कि मेंडलीव्स ने क्या कहा था। अब ऑक्टेव्स ने तो बोला जब भी आप किसी भी एटम को उसके इंक्रीजिंग मास के, मतलब एटॉमिक मास के उसमें रखेंगे तो वो जो है उसका फर्स्ट और 8 एलिमेंट सेम प्रॉपर्टी शो करेगा। ये तो जो है ऑक्टेव्स का लॉ हो गया। ठीक उसी तरह से मेंडलीव्स ने क्या लॉ दिया, तो सबसे पहला क्या है, properties of element are the periodic function of their atomicity. क्या है, their atomicity, atomic city नहीं एटॉमिसिटी। इन्होंने ये मतलब ये बोल रहा ऑप्शन में कि जो प्रॉपर्टी होता है एलिमेंट का वो उसका पीरियोडिक फंक्शन होता है किसका, उसके एटॉमिसिटी का। तो यहाँ पे ये जो एटॉमिसिटी लिख दिया ना, इसके वजह से ये गड़बड़ हो गया, यहाँ पे एटॉमिसिटी नहीं आएगा। अब देखो क्या है, properties of elements are the periodic function of their atomic masses. क्या है, एटॉमिक मासेस। तो यहाँ पे याद रखना जो मेंडलीव्स ने पीरियोडिक लॉ दिया था उन्होंने ये बताया था कि जो प्रॉपर्टीज होते हैं एलिमेंट के वो उनके एटॉमिक मासेस की पीरियोडिक फंक्शन होते हैं। तो याद रखना यहाँ पे एटॉमिक मासेस आएंगे। और यहाँ पे देखो डी ऑप्शन में यहाँ पे नंबर दे दिया, इस वजह से ये रॉन्ग हो गया। और यहाँ पे आयन दे दिया तो इस वजह से ये रॉन्ग हो गया। तो एटॉमिक गलत है, आयंस गलत है, एटॉमिसिटी गलत है। क्या सही है, Properties of elements are the periodic function of their atomic masses, atomic masses. तो याद रखना M for Mendeleev, M for Mendeleev, M for masses, M for Mendeleev, M for masses. यानी मेंडलीव्स ने एटॉमिक मास की बात की थी, मेंडलीव्स ने एटॉमिक मास की बात की थी। M for Mendeleev, M for masses. अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 41, which of the following products consist of a mixture of potassium chlorate and antimony trisulphide bound together by glue। यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, which of the following product consist of mixture of potassium chlorate. यहाँ पे बताना है कि पोटेशियम क्लोरेट का मिक्सचर और क्या लेना है, पोटेशियम क्लोरेट ले लीजिए प्लस किसका मिक्सचर लेना है, एंटीमनी का, एंटीमनी का। जब आप पोटेशियम क्लोरेट और एंटीमनी का मिक्सचर लेते हैं तो क्या बोला जा रहा है, बाउंड टुगेदर बाय ग्लू, जब इनको हम ग्लू के माध्यम से बाउंड करते हैं एक साथ तो क्या बनता है? डिटर्जेंट बनता है, सोप्स बनता है, कैंडल्स बनते हैं, या फिर मैच स्टिक हेड बनता है। तो डिटर्जेंट आप जो है यहाँ पे वो तो फैटी एसिड वगैरह आता है, तो यहाँ पे ये तो हो गया हमारा रॉन्ग, यानी साल्ट प्लस फैटी एसिड, तो वहाँ पे सोप या फिर डिटर्जेंट बनते हैं, तो यहाँ पे सोप और डिटर्जेंट तो नहीं होंगे। तो यहाँ पे कैंडल्स भी नहीं होता है। जो यहाँ पे पोटेशियम क्लोरेट होता है और एंटीमनी ट्राइसल्फाइड है, उसके हेल्प से यहाँ पे क्या बनता है, मैच स्टिक हेड, यानी जो माचिस की तीली होती है जहाँ से मतलब जब उसको हम जलाते हैं जहाँ से आग लगता है, तो वो जो है उसके हेड को बनाने के लिए पोटेशियम क्लोरेट और एंटीमनी ट्राइसल्फाइड को बाउंड किया जाता है। ये आपको 9th plus 10th कहीं भी NCERT में नहीं मिलेगा, ये आपको क्लास 8 या फिर 7 की NCERT में मिलेगा। जो मतलब फ्लेम क्या था चैप्टर, बर्न एंड फ्लेम, ऐसा कुछ चैप्टर है वहां पे मिलेगा। तो ये भी आपको समझ में आया होगा। समझ में क्या आया होगा, ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है कि मतलब डाटा बेस्ड क्वेश्चन है कि जब पोटेशियम क्लोरेट को और एंटीमनी सल्फाइड को बाउंड करते हैं ग्लू के हेल्प से तो क्या बनता है, मैच स्टिक हेड बनता है। नेक्स्ट देखो क्या है, 42, which of the following is correctly balanced equation for Fe plus H2O gives out Fe3O4 plus H2। तो यहाँ पे देखो ये 3 जो है यहाँ पे इसके यहाँ पे आएगा और 2 यहाँ आएगा और ये 2 यहाँ आएगा। वो जो ना मैच करने में वो इक्वल आ जाता है, तो उससे तो आपको कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए। तो जब भी आपसे बैलेंसिंग का क्वेश्चन पूछे ना, कुछ भी नहीं, जैसे यहाँ पे देखो क्या है, 2 हाइड्रोजन इधर है और 2 हाइड्रोजन इधर है, यानी हमको 4 हाइड्रोजन लेना है। Fe3, 3 क्या है, Fe है यानी आयरन है, और Fe3O4, 4 क्या है यहाँ पे, ऑक्सीजन है। ये जो है आप मैच कर लीजिए, जहाँ पे ये मिल जाएंगे वही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। करेक्टली बैलेंस्ड इक्वेशन। तो यहाँ पे देखो क्या है, एक सेकेंड, यहाँ पे ये जो 4 हाइड्रोजन 3, यहाँ से हमको बैलेंस नहीं करना, ये तो हमको मतलब वो दे दिया वो इक्वेशन, ये इसका बैलेंसिंग नीचे दिया, मुझे लगा कि इसी को बैलेंस करना, तो ये नहीं है। एक सेकेंड देखो, ये मतलब ये तो हमको दे दिया नॉर्मली इक्वेशन, तो अब इस इक्वेशन को बैलेंस करना है और वो इक्वेशन हमको यहाँ पे दिया है। देखो Fe plus H2O, Fe plus H2O और Fe3O4 इस तरह से दिया है। अब ये देखना है कि कौन सा बैलेंस इक्वेशन यहाँ पे होगा, तो करना वही काम है। जैसे यहाँ पे देखो, एक बार हम इस साइड चेक कर लेंगे, एक बार इस साइड में हम चेक कर लेंगे। इधर कितने आयरन है, 3 आयरन, और इधर Fe3 यानी 3 आयरन, इधर भी 3 आयरन है, इधर भी 3 आयरन है, तो दोनों तो ठीक है। अब इधर देखो 4H2O, 4H2O, जैसे इस तरह से लिखा है 4H2O, तो इसको हम कैसे करते हैं, ये जो 4 है ये इसमें भी मल्टीप्लाई होगा और इसमें भी, यानी 4H2O का मतलब ये है कि 4 दूनी 8, यानी यहाँ पे 8 हाइड्रोजन प्लस 4 एकम 4, यानी 4 ऑक्सीजन, यानी 8 हाइड्रोजन 4 ऑक्सीजन है। तो इधर हो गए 4 हाइड्रोजन और सॉरी 8 हाइड्रोजन और 4 ऑक्सीजन, और इधर देखो 4 दूनी 8 यानी 8 हाइड्रोजन हो गए और O4 यानी 4 हाइड्रोजन हो गए। तो दोनों तरफ हमारी जो बैलेंसिंग है वो डन है। इधर 3 आयरन है, इधर भी 3 आयरन है, Fe3 तो 3 आयरन है। इधर 4H2O, 4H2O यानी 8 हाइड्रोजन, 8 हाइड्रोजन 4 ऑक्सीजन, तो इधर देखो 4H2O यानी 8 हाइड्रोजन और यहाँ पे O4 यानी 4 ऑक्सीजन। तो इस हिसाब से हमारा ये जो है फर्स्ट ऑप्शन ही यहाँ पे करेक्ट होगा। लेकिन बाकी के देख लेते हैं क्या है, यहाँ पे 3 क्या है आयरन है, यहाँ भी 3 आयरन है, यहाँ H2O है, यहाँ पे H2 है। अब यहाँ देखो H2 H मतलब हाइड्रोजन और आयरन क्या है बैलेंस है, लेकिन यहाँ पे देखो ऑक्सीजन एक ही है, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन 4 है, इस वजह से ये हो गया हमारा रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन में देखो क्या है, 4H2O दिया है यानी 4 दूनी 8 हाइड्रोजन है, लेकिन यहाँ पे केवल H2 दिया है यानी हाइड्रोजन बैलेंस नहीं है। नेक्स्ट ऑप्शन देखो क्या है, यहाँ पे 3 आयरन 3 आयरन बैलेंस है, 4 ऑक्सीजन 4 ऑक्सीजन भी बैलेंस है, 4 दूनी 8 हाइड्रोजन, यहाँ पे 2 हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन जो है वह बैलेंस नहीं है। तो इस हिसाब से हमारा जो है फर्स्ट ऑप्शन भी क्या हो जाए, फर्स्ट ऑप्शन ही क्या है बैलेंस्ड है पूरी तरह से। हमको कुछ नहीं देखना, दोनों तरफ के एटम जो है वो इक्वल होने चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये पता होना चाहिए यहाँ से कि जब भी आप इस तरह से जो है लिखते हो, या इसको हटा के थोड़ा बड़ा मॉलिक्यूल लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम H2SO4 ले लिए और इसके आगे हमने 2 लगा दिया, इसका मतलब ये है ये 2 यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा और यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, यानी 2 दूनी 4 हाइड्रोजन होंगे यहाँ पे, 2 एकम 2 सल्फर होंगे यहाँ पे, 2 चौक 8 यहाँ पे ऑक्सीजन होंगे। तो बस आपको इतना सा पता होना चाहिए, कभी कभी मतलब मिस्टेक हो जाता है। अब यहाँ पे आप जो है आपने देखा और जल्दबाजी में केवल एक ऑक्सीजन मान लिया, तो फिर ये जो है आपका रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, which of the following reacts vigorously with water to produce slaked lime, मतलब कौन है जो कि स्लेक्ड लाइम के साथ में विगरसली मतलब तेजी से रिएक्ट करता है, क्या बनाने के लिए, large amount of heat, large amount of heat. यहाँ पे आपको बताना है कौन जो है यहाँ पे large amount of heat react करेगा, मतलब रिलीज करेगा, और किसके साथ में करना है, with water produce slaked lime, मतलब स्लेक्ड लाइम को प्रोड्यूस करना है, स्लेक्ड लाइम प्रोडक्ट साइड में आएगा। तो स्लेक्ड लाइम किसको बोलते हैं, बुझा हुआ चूना, जिसका फॉर्मूला होता है CaOH का होल ट्वाइस, और इसके साथ में क्या बनाना है, हीट भी लाना है। तो कौन रिएक्ट, और यहाँ पे हमको ये भी दे दिया कि H2O के साथ में रिएक्ट करवाना है, तो ये हमको फाइंड करना है। देखो प्रोडक्ट में बता दिया कि सिलेक्ट लाइम बनाना है और उसके साथ में हीट निकलेगी और H2O के साथ में रिएक्ट करवाना है, यानी ये रिएक्टेंट साइड में आएंगे। तो यहाँ पे कौन आएगा, मतलब कौन यहाँ पे वाटर से रिएक्ट करेगा जो कि यहाँ पे बुझा हुआ चूना यानी सिलेक्ट लाइम बनाएगा? तो ये तो सबको पता होगा, इजी सा क्वेश्चन होता है। जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है, कैल्शियम ऑक्साइड ये जो है वाटर के साथ में मिलके बुझा हुआ चूना यानी सेलेक्ट लाइम बनाता है और इसके साथ में हीट भी प्रोड्यूस करता है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा राइट आंसर? Calcium oxide. क्या हो जाएगा? Calcium oxide, calcium oxide. अब देखो क्या है 44 question, which of the following is an incorrect, फिर से देखना इनकरेक्ट, यहाँ पे इनकरेक्ट पे मार्क करके रखो। Regarding universal rule of nomenclature, nomenclature rule से अकॉर्डिंग कौन सा इनकरेक्ट ऑप्शन है? First word denoting the genus, जैसे देख लो, मान लो हमने यहाँ पे लिख लिया, लिख लेते हैं मैंगीफेरा, एक सेकेंड, मैंगीफेरा इंडिका, क्या लिख लेते हैं? मैंगीफेरा इंडिका। तो हमने इसको हाथ से लिखा है तो इसको अंडरलाइन कर देते हैं। अब देखो first word denoting the genus start with a small letter. देखो मैंगीफेरा में एम क्या है? कैपिटल है, तो कभी भी जीनस को स्मॉल से नहीं कैपिटल से लिखते हैं, और यहाँ पे जो स्पीसीज है उसको स्मॉल से लिखते हैं। तो यहाँ पे स्मॉल लिख के इसने सब चौपट कर दिया। नेक्स्ट देखो, biological names are generally in Latin and written in italics. क्या किए जाते हैं ये? लैटिन में होते हैं लेकिन इटैलिक में लिखे जाते हैं, यानी जब हम इसको लिखते हैं तो थोड़ा तिरछा करके लिखते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। The first word in biological name represent the genus, बिल्कुल सही है, मैंगीफेरा जीनस है, इंडिका यहाँ पे स्पीसीज है। Both the word in biological name when hand written are separately underlined, इनको हम अलग अलग लिखते हैं और सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं, तो ये भी सही है। हमसे इनकरेक्ट पूछा था जो कि पहले ही ऑप्शन में था, बोल रहा है कि जीनस स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है, ये यहाँ पे गलत बात, ये जो है स्मॉल नहीं कैपिटल लेटर होना चाहिए, इस वजह से ये जो है गलत है। यानी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट। रॉन्ग पूछा था हमसे, रॉन्ग हमने बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Acetic acid has a melting point of, जो एसिटिक एसिड होता है उसका कितना मेल्टिंग पॉइंट होता है? तो ये भी डाटाबेस क्वेश्चन है, डायरेक्टली याद रखना, 290 केल्विन। क्या होता है? 290 केल्विन इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। Next 46, outer solid crust of earth, जो अर्थ क्रस्ट का आउटर लेयर होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Hydrosphere, lithosphere, mesosphere, stratosphere. जो इन्वायरमेंट वाले टॉपिक हैं जहाँ पे पोल्यूशन वगैरह दिया है तो वहाँ पे ये आपको मिल जाएंगे, मतलब 9 10th में ही मिल जाएंगे, 7 8 में भी मिल जाएंगे। तो ये तो मतलब कॉमन टॉपिक है, हर एक क्लास में ही मिल जाते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या बोल रहा है? आउटर सॉलिड क्रस्ट। तो आउटर सॉलिड क्रस्ट जो होता है अर्थ का उसको हम क्या बोलते हैं? लिथोस्फीयर। लिथोस मीन्स क्या होता है? चट्टान। तो चट्टान को क्या होता है? कठोर होता है, सॉलिड होता है। तो या उस तरह से याद कर लेना, क्या हो जाएगा? Lithosphere. Outer solid crust of earth is known as lithosphere, lithosphere.
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, an alkali is a base which is, alkali क्या होता है? हाईली रिएक्टिव होता है, या फिर सॉल्युबल इन वाटर होता है, नेवर स्टेबल होता है, या फिर हाईली बेसिक इन पीएच होता है। तो याद रखना जो एल्कली होता है, एल्कली is a base, जो एल्कली होता है वो बेस होता है, which is highly soluble in water, जो क्या होता है वो वाटर में हाईली सॉल्युबल होता है। तो ये भी हो गया। नेक्स्ट क्या है हमारा 48, which of the following product is available from Hevea brasiliensis. जो हेविया ब्रासिलिएंसिस है इससे हमको कौन सा प्रोडक्ट मिलता है? तो ये जो हेविया ब्रासिलिएंसिस है ये एक प्रकार का रबर ट्री है। क्या है? रबर ट्री है। यहाँ पे हमसे ये पूछा है कि इससे क्या प्राप्त होता है, कौन सा प्रोडक्ट मिलता है, क्या मिलता है, कौन सा प्रोडक्ट मिलता है ये पूछा है। तो ये क्या है, एक प्रकार का रबर ट्री है, तो इससे हमको क्या मिलेगा, रबर मिलेगा। यानी यहाँ पे हमारा ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा, नेचुरल रबर। जो हिविया ब्रासिलिएंसिस है इससे हमको नेचुरल रबर मिलता है। नेक्स्ट क्या है, question number 49, all metals except exist as solid at room temperature. कौन सा ऐसा मेटल है जो कि सॉलिड के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता, ये पूछ रहा है। देखना ध्यान से क्या लिखा है, एक्सेप्ट, यानी कौन सा है जो कि सॉलिड के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता। तो सबको पता है मरकरी, जिसको हम बोलते हैं पारा, जो कि लिक्विड के रूप में प्रेजेंट होता है रूम टेम्परेचर पे, जबकि ये क्या है, एक तरह का मेटल है। सारे मेटल कैसे होते हैं, सॉलिड फॉर्म में होते हैं एक्सेप्ट मरकरी। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर 50, जो कि आज के इस वीडियो को लास्ट क्वेश्चन है। और हाँ देखो, एक सेट में कितने होते हैं, 100 क्वेश्चन होते हैं। तो हमने जो है 100 में से 50 क्वेश्चन 27 सितंबर 2021 में पूछे हुए क्वेश्चन को हमने मतलब आज डिस्कस कर लेंगे इस वीडियो में। तो इसके आगे का नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो 50 क्वेश्चन क्या है, which of the following is the most ductile metal. कौन सा मोस्ट डक्टाइल है जिसको हम पीट के एक तार के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो वो क्या है, गोल्ड। इसी वजह से तो हम इससे जो है ज्वेलरी वेलरी अच्छे से बना लेते हैं। तो मोस्ट डक्टाइल पूछा है, मोस्ट डक्टाइल में क्या आता है, गोल्ड। जो गोल्ड होता है उसकी हाईएस्ट डक्टिलिटी प्रॉपर्टी होती है। डक्टिलिटी मीन्स क्या होता है, एक ऐसा मेटल जिसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं एक थिन वायर के रूप में। तो ये क्या हो जाएगा हमारा मोस्ट डक्टाइल, यहाँ पे क्या हो जाएगा, गोल्ड। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन और आज के इस वीडियो में यहीं तक। नेक्स्ट जो 50 क्वेश्चन है उसको नेक्स्ट आने वाले वीडियोज में कवर करेंगे। तो आप जो है इस वीडियो से रिलेटेड अपना फीडबैक देना मत भूलना। आपको एक्सप्लेनेशन या फिर जो भी चीज़ें कैसी लगती हैं उसको ज़रूर बताना। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.